हरे कृष्णा, आप सभी लोगों का विशेष स्वागत है। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि चैत्र मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली इस ekadashi vrat की कथा और इस व्रत को कैसे पालन करें, इस ekadashi vrat का पालन कैसे करें, इसकी चर्चा। तो एक बार स्वयं भगवान श्री कृष्ण के पास युधिष्ठिर महाराज जाते हैं, राजा युधिष्ठिर जाते हैं और भगवान श्री कृष्ण से इस पापमोचनी एकादशी की कथा की विधि सुनना चाहते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण उनका स्वागत करते हैं और बताते हैं कि एक बहुत ही सुंदर वन था। उस सुंदर वन में एक राजा चित्ररंधा नाम का एक राजा, जो गंधर्वों का प्रमुख राजा है, वह बहुत सारे अप्सराओं को साथ में लेके इस जंगल में भ्रमण करने के लिए आता है। और उस चित्ररंधा राजा को ऐसा प्रतीत हुआ मानो इससे पहले उसने कभी भी ऐसे सुंदर वन को नहीं देखा, परंतु इस वन में उस राजा के आने के पूर्व इंद्रदेव, राजा इंद्र भी यहाँ आए और बहुत सारी अप्सराओं के साथ उन्होंने यहाँ विहार भी किया। और इसी सुंदर वन में एक तपस्वी राजा, एक मेधावी राजा रहता था जो चमन ऋषि का पुत्र था। और वैसे यहाँ पर बहुत सारे तपस्वी रहते थे जो भगवान की प्राप्ति करने के लिए यहाँ योग साधना इत्यादि करते थे। तो इस चमन ऋषि के पुत्र मेधावी ऋषि को आकर्षित करने के लिए बहुत सारी अप्सराओं ने बहुत बार प्रयास किया, लेकिन यह सभी असफल रहे। तो इस बार एक विशेष अप्सरा जिसका नाम है मंजूषा घोष, इस मंजूषा घोष नाम की अप्सरा ने प्रयास किया और एक संकल्प लिया कि इस तपस्वी को, इस मेधावी तपस्वी ऋषि को मैं इसकी साधना से विचलित करूंगी। वास्तव में यह जो मेधावी ऋषि था, यह भगवान शिव जी का अनन्य भक्त था और कामदेव शिव जी से ईर्ष्या करता है। तो कामदेव भी चाहता था कि शिव जी के इस भक्त का पतन होना चाहिए। तो मानो उस मंजूषा अप्सरा और इस कामदेव का एक तरीके से दोस्ती हो गया हो। तो इस अप्सरा को एक सहारा मिल गया। तो इस अप्सरा ने इस ऋषि के डर से पहले तो ये सोचा कि अगर मैं इसको विचलित करूंगी कहीं ये श्राप न दे दे, बहुत बड़ा तपस्वी ऋषि है। परंतु उसने हिम्मत जुटाई और उस ऋषि के आश्रम से, इस मेधावी ऋषि के आश्रम से दो किलोमीटर दूर पर एक तंबू स्थापित किया रहने के लिए, और वहां पर सुंदर वीणा बजा के और मधुर स्वरों में गा के और अपने सुंदर आभूषणों से, अपने सुंदर आभा से, भौतिक शरीर से इस तपस्वी को, इस मेधावी ऋषि को आकर्षित करने का भरसक प्रयास किया। और एक दिन हिम्मत जुटा के यह इस मेधावी ऋषि के आश्रम के सामने चली गई और अपने सुंदर वीणा और सुंदर जो गीत गाने की उसकी कला थी उसके द्वारा और अपने सुंदर आभूषणों से द्वारा इस ऋषि को आकर्षित करने का जो भरसक प्रयास किया उसमें यह सफल हो गई। और वह ऋषि मानो इस प्रकार से इस अप्सरा से आकर्षित हुआ जैसे कभी-कभी वेग पूर्वक हवा का वेग आता है तो जो कोमल लताएं होती हैं वो बड़े वृक्षों पर मानो लिपट जाती हैं, एक तरह से लिपट जाते हैं, उनका सहारा लेते हैं। तो इसी तरीके से इस ऋषि ने अपनी आंखें खोली और अपनी तपस्या को भंग कर दिया और इस स्त्री का आलिंगन किया, इस अप्सरा का आलिंगन किया और अपनी तपस्या को, अपनी साधना को सब भूल के इस अप्सरा के साथ घूमने लगा, विचरण करने लगा, भोग विलास करने लगा। बहुत लंबे समय तक भोग विलास करते रहा। तो इस अप्सरा ने, मंजूषा नामक अप्सरा ने देखा कि यह ऋषि मुझसे बहुत ज़्यादा आसक्त हो रहा है, बहुत ज़्यादा आकर्षित है, तो मुझे अपने स्वर्ग लोक को चले जाना चाहिए। उसने ऐसा विचार उसके मन में आया। तो उस मेधावी ऋषि को जब अप्सरा ने ऐसा बोला कि मुझे बहुत समय हो गया, अब मुझे स्वर्गलोक चले जाना चाहिए, तो ऋषि ने बोला नहीं, ये तो ठीक नहीं है, आपको तो बहुत ही अल्प समय हुआ है, बहुत कम समय हुआ है, अब थोड़े थोड़े दिन और मेरे साथ व्यतीत कीजिए, उसके बाद आप जाइए। तो इस अप्सरा ने, मंजूषा अप्सरा ने यह सुनकर कुछ समय तक ऋषि का साथ दिया और एक समय ऐसा आया तो इसने बोला कि अब तो बहुत ज़्यादा समय हो गया, मुझे स्वर्गलोक जाना ही होगा। तो जब इस मेधावी ऋषि ने सुना कि स्वर्गलोक जाना ही होगा, तो कितना ऐसा समय, इतना समय हो गया, वो कैलकुलेट करने लगा, थोड़ा सोच विचार करने लगा। तो जब मेधावी ऋषि डिटेल में सोचने लगा तो उसने देखा कि अरे बाप रे, ये तो बहुत बड़ा समय बीत गया है, काफी वर्ष बीत चुके हैं। उसकी गणना के अनुसार लगभग अट्ठावन साल बीत चुके थे। तो मन ही मन वो सोचने लगा कि जिसके कारण मैं आकर्षित हुआ, इस अप्सरा के कारण मैंने अपनी साधना छोड़ी, भक्ति छोड़ी, सब कुछ छोड़ दिया और उस अप्सरा से, मंजूषा नामक अप्सरा से क्रोधित हुआ और उस अप्सरा को बोला कि तुम्हारे कारण मेरी सारी भक्ति और मेरा सारा तपस्या सब नष्ट हो गया, मैं तुम्हें श्राप देता हूं, तुम पिचासनी जैसी हो, तुमने मेरा सब कुछ सर्वनाश कर दिया, तुम पिचासनी बन जाओगी, भूत बन जाओगी। तो जब मंजूषा नामक उस अप्सरा ने यह सुना तो वह रोने लगी और बड़ी डर गई और ऋषि से प्रार्थना करने लगी कि हे ऋषिवर, मुझे श्राप से मुक्ति का कोई उपाय बताइए, क्योंकि मैंने इतने लंबे समय तक आपका साथ दिया, उसके बाद आपने मुझे श्रापित किया, मुझे माफ करना और मुझे इस योनि से मुक्ति का उपाय बताइए। तो दयावश कुछ समय बीतने के बाद फिर इस मेधावी ऋषि ने करुणावश उस अप्सरा को बोला कि आप चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की पापमोचनी एकादशी का विधि पूर्वक मनोयोग से अगर इस कथा को सुनोगे, इसका पालन करोगे, इस व्रत की विधि का पालन करोगे तो तुम अपने पाप कर्म से मुक्त हो जाओगे, इस पिचासी की योनि से मुक्त होकर अपने स्वर्गलोक को जा सकते हो। तो इस अप्सरा ने ऐसा ही किया, ekadashi vrat का पालन किया, पापमोचनी एकादशी का विधि पूर्वक पालन किया और यह स्वर्गलोक को चली गई। और ये होने के बाद जब यह मेधावी ऋषि अपने पिता चमन ऋषि के आश्रम में जब गया तो चमन ऋषि ने अपने योग बल, साधना के बल पर यह सारा कुछ समझ लिया और इतने लंबे समय तक आने के बाद उसने अपने पुत्र से पूछा कि इतने लंबे समय से आप क्यों आ रहे हो? वैसे तो समझ चुका था। तो जब उसके पुत्र ने ये सारा डिटेल बताया तो चमन ऋषि ने बोला कि देखो, तुमने एक स्त्री से, एक अप्सरा से आकर्षित होके अपना सारा जीवन खराब कर दिया है और अपनी साधना भक्ति सब छोड़ दी है, पाप कर्म में लिप्त हो गए हो। तो जब इस तरीके से उपदेश दिया तो मेधावी ऋषि अपने पिता चमन ऋषि से प्रार्थना करने लगा कि हे पितामह, हे ऋषिवर, मुझे कुछ ऐसा उपाय बताइए कि ताकि मैं इस पाप कर्मों से निवृत्त हो सकूं और अपनी योग साधना को पुनः उसी चेतना में स्थित होकर करने पाऊं, कर पाऊं। चमन ऋषि ने मेधावी ऋषि को बोला कि आपको भी यह चैत्र मास में आने वाली कृष्ण पक्ष की पापमोचनी एकादशी का बड़े ही मनोयोग से भक्तिपूर्वक ध्यानपूर्वक इसकी व्रत को, इसके व्रत का पालन करोगे तो तुम इन पाप कर्मों से मुक्त हो जाओगे और अपनी चेतना में दोबारा आप स्थित होकर अपनी साधना कर पाओगे। तो मेधावी ऋषि ने ऐसा ही किया, इस ekadashi vrat का विधि पूर्वक भक्तिपूर्वक पालन किया और पुनः वह अपनी योग साधना में अपनी चेतना में स्थित हो गया। तो वहां भगवान श्री कृष्ण युधिष्ठिर महाराज को यही बताते हैं कि इस कथा का श्रवण करने मात्र से जो भी इस कथा का श्रवण करता है उसे एक हजार गाय दान देने का फल स्वतः ही प्राप्त हो जाता है। और हम सबको भी इस कथा को सुन के और इस पापमोचनी एकादशी व्रत का पालन करना चाहिए। इसके पालन की विधि इस प्रकार से है। इस व्रत के दिन आप मॉर्निंग में जल्दी उठें, सुबह उठ के आप स्नान इत्यादि करके भगवान की पूजा करें और ग्रंथों का अध्ययन करें, गीता भागवत इत्यादि पढ़ सकते हैं और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा भगवान के नामों का उच्चारण करके कीर्तन कर सकते हैं और हरिनाम, इस भगवान के दिव्य नाम का हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इसका आपको जप करना है।
और इस दिन ऐसे कोई भी काम नहीं करने हैं जो हमें भगवान की भक्ति से दूर लेके जाते हैं, और जैसे बाल है, नाखून है इत्यादि जो ऐसे कार्य हैं और दिनों में किए जा सकते हैं, इस दिन नहीं करने चाहिए। और इस दिन अन्न का त्याग करना चाहिए, फलाहार करना चाहिए। और इस एकादशी के बाद दूसरे दिन द्वादशी को मॉर्निंग में सुबह लगभग साढ़े पाँच छः बजे से दस से साढ़े दस बजे के बीच में इस व्रत को पारायण करना चाहिए। अन्न के द्वारा भोग लगाया गया अन्न को ग्रहण करके इस व्रत का पारायण करना चाहिए, तभी इस व्रत का पूर्ण फल प्राप्त होता है। तो आप बोलेंगे कि पारायण का टाइमिंग क्या होता है, तो हर शहर में यह टाइमिंग थोड़ा अलग-अलग होता है। इसके लिए एक सरल उपाय मैं आपको बता रहा हूँ, जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जिस ऐप का लिंक भेज दूंगा आपको, इसका नाम है वैष्णव कैलेंडर। ऑनलाइन ये है, आजकल अवेलेबल है ये एप्लीकेशन। तो मोबाइल के आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूंगा, तो आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर ये कथा आपको अच्छी लगी, अच्छी तो लगी होगी, तो आप इसको सुनिए भी, इस व्रत का पालन भी कीजिए और अन्यों को इस कथा को सुनने के लिए प्रेरित कीजिए, उनको इस कथा को शेयर कीजिए। पापमोचनी एकादशी की जय। हरे कृष्णा।